हेलो जी, आज हम बनाने वाले हैं मटर का बहुत ही चटपटा सा नाश्ता। इसके लिए हमने एक कप मटर ले लिए हैं, इसको हम मिक्सर के जार में डाल देंगे। साथ ही साथ इसमें हम तीन लहसुन की कलियाँ, अदरक और दो हरी मिर्च डालेंगे। आप मिर्च अपने अनुसार तीखा कम ज़्यादा कर सकते हैं। साथ ही साथ इसमें हमने एक चम्मच नमक, साथ में आधी छोटी चम्मच अमचूर पाउडर, साथ ही साथ इसमें हमने थोड़ी सी हींग भी ऐड करी है। अब इसको आपको बिना पानी डाले हुए दरदरा पीस लेना है। बिल्कुल महीन पेस्ट नहीं बनाएंगे इसका। मिक्सर को चालू बंद चालू बंद करके आपको चलाना है। ये देखिए बिल्कुल दरदरा पेस्ट इसका बनके तैयार हो चुका है। इसमें कुछ कुछ मटर के दाने भी हैं। जो इसकी रेसिपी बनेगी ना दोस्तों, जब ये मुंह में आएंगे ना इसके चंक्स मटर के बहुत ही टेस्टी लगते हैं। अब एक ले लेंगे कढ़ाई, कढ़ाई पैन कुछ भी आप ले लीजिए। अब जैसे ही ऑयल गर्म हुआ इसमें हमने डाल दिया एक चम्मच राई, साथ में हम डाल देंगे साबुत धनिया दरदरा कुटा हुआ। इससे ना बहुत अच्छा टेस्ट आ जाएगा हमारे मटर के नाश्ते में। साथ ही साथ एक चम्मच सौंफ भी डालेंगे। अब इसको अच्छे से आपको भून लेना है। अब इसमें हम डाल देंगे साथ ही साथ इसमें हमने कड़ी पत्ता भी यूज़ किया है। दोस्तों इस नाश्ते में ना आपको बिल्कुल समोसे कचौड़ी वाला टेस्ट आने वाला है। मतलब एक नाश्ते में आपको बहुत तरह के स्वाद मिलने वाले हैं। बहुत ही टेस्टी नाश्ता बनता है। और जो हमने मटर का पेस्ट तैयार किया था वो भी इसमें हम ऐड कर देंगे और इसको अच्छे से इसके मसालों के साथ ही आपको भून लेना है। तो दोस्तों इस नाश्ते को आप सफ़र में भी लेके जा सकते हैं और बच्चों को लंच बॉक्स में भी पैक करके दे सकते हैं। साथ ही साथ इसमें हम धनिया डाल देंगे और इसको भी अच्छे से आपको भून लेना है। इसके साथ ही बहुत ही अच्छा फ्लेवर आ जाएगा इसमें धनिए का। दोस्तों इस फीलिंग से ना आप मटर के पराठे भी बना सकते हैं जो बहुत ही टेस्टी लगते हैं खाने में। अब साथ ही साथ इसमें हम डाल देंगे दो कप पानी। पानी डालने के बाद इसमें अच्छे से उबाल आने देंगे, फिर अपना हम नेक्स्ट प्रोसेस स्टार्ट करेंगे। दो कप पानी को अच्छे से आपको उबाल लेना है। फिर इसमें हम डालेंगे दोस्तों थोड़ा सा नमक, क्योंकि नमक हमने पहले भी डाला था, इसे नमक थोड़ा ही डालिएगा। साथ ही साथ इसमें हमने लाल मिर्च डाली है, आप चाहें तो मिर्च को स्किप कर सकते हैं। साथ ही साथ इसमें हम गरम मसाला डाल के इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और पानी में एक अच्छे से उबाल आने देंगे। फिर इसमें हम एक कप गेहूं का आटा डालेंगे। दोस्तों इस रेसिपी के लिए मैंने गेहूं के आटे का यूज़ किया है और बिल्कुल ही परफेक्ट रेसिपी बनती है। इस रेसिपी को एक बार आप ट्राई ज़रूर करिएगा। इसमें हम एक कप गेहूं का आटा डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बहुत ही आपको अच्छे से इसको मिक्स करना है और जब तक इसको मिक्स करना है तब तक ये डो के फॉर्म में ना आ जाए। जब आप इसको मिक्स करते जाएंगे ना, अभी आपको लग रहा होगा इसमें गुठलियाँ हैं, पर जैसे जैसे आप इसको मिक्स करेंगे बिल्कुल ही डो के फॉर्म में आ जाएगा। और इसमें मैंने आधा चम्मच ऐड करेंगे जो हमारे नाश्ते को बहुत ही क्रिस्पी बनाएगा।
आधा कप सूजी
अब फिर इसको दोबारा से आप मिक्स कर लीजिएगा। दोस्तों वैसे तो हम नॉर्मली मटर का पुलाव या मटर पनीर वगैरह रेसिपीज़ तो खाते ही हैं, पर एक बार इस मटर के नाश्ते को भी ट्राई ज़रूर करिएगा। बहुत ही ज़्यादा चटपटा, क्रिस्पी और टेस्टी बनता है। बिल्कुल समोसे कचौड़ी वाला जो टेस्ट आएगा ना वो इस नाश्ते में आपको मिलने वाला है। ये देखिए दोस्तों ये बिल्कुल डो के फॉर्म में बन चुका है। इस टाइम पे हमने गैस को बंद कर देना है और इसको बिल्कुल ठंडा कर लेंगे। और इस टाइम इसको आप ढक दीजिएगा ताकि जो सूजी है इसमें हमने डाली है वो अच्छे से फूल जाएगी।
अब देखिए चार पाँच मिनट के लिए इसको हमने ढक दिया था। अब ढक्कन हमने हटा दिया है। अब इसको बिल्कुल ठंडा करके आपको इसको एक परात में ट्रांसफ़र कर लेना है। देखिए अब इसको हम परात में ट्रांसफ़र कर लेंगे। दोस्तों ये नाश्ता बहुत ही चटपटा और बहुत ही टेस्टी बनता है। एक बार इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर करके देखिएगा। और दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं प्लीज़ लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, सब्सक्राइब भी करिएगा। अगर आपको अच्छी नहीं लगती है तो आप डिसलाइक भी कर सकते हैं। अब देखिए चम्मच से इसको इस तरह से फैला लेंगे तो इवनली ये बिल्कुल फैल जाएगा और बिल्कुल ठंडा भी हो जाएगा। गरम गरम में आप देखिए इसको मत बनाइएगा, देखिए हल्का सा ये ठंडा हो चुका है, बिल्कुल छूने भर का हो चुका था। अब इसमें हम डालेंगे एक आलू, ये उबला हुआ आलू ले लेंगे। इससे ना बहुत ही अच्छा टेस्ट आ जाएगा हमारे मटर की पकौड़ी में। मटर के पकौड़ी बोले, मैसूर बोंडा बोले, जिसको हमने बहुत ही आज डिफरेंट स्टाइल में बना के तैयार किया है और बहुत ही टेस्टी लगता है ये खाने में। घर में कोई भी छोटी मोटी पार्टी हो आप इस स्टार्टर को बना सकते हैं। हाँ, स्टार्टर ही आप कह सकते हैं इसको। बहुत ही टेस्टी बनता है। गर्मा गर्म चाय के साथ आप इसको सर्व करेंगे ना तो बहुत ही मज़ा आने वाला है। बच्चे हों या बड़े, सबको ये नाश्ता बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगा। अब देखिए अच्छे से इसको आपको मिक्स कर लेना है आलू के साथ। अभी आपको ये थोड़ा सा लग रहा होगा कि जैसे गीला गीला सा है ये बैटर, जैसे जैसे ये हल्का हल्का ठंडा। ये देखिए दोस्तों बैटर हमारा बनके तैयार हो चुका है। इसको ऐसे छुएंगे ना, देखिए बिल्कुल भी चिपक नहीं रहा है। इसका मतलब जो हमने ये डो लगाया है बिल्कुल परफेक्ट है हमारा। अब हाथों को थोड़ा सा ग्रीस कर लीजिए हाथों से, फिर इसके हम छोटे छोटे से गोले बना के तैयार करेंगे। आप जिस भी शेप में इसको बनाना चाहें, पर मैं इसको बिल्कुल छोटे छोटे से गोलों में तैयार करूँगी जो देखने में भी सुंदर लगेंगे और खाने में तो टेस्टी है ही है। बच्चे हों या बड़े, सबको बहुत टेस्टी लगने वाले हैं। दोस्तों इस तरह से आप सारे बना के रख लीजिए, फिर हम इसको फ्राई करेंगे। दोस्तों इसको जब भी आप फ्राई करेंगे ना, बिल्कुल मीडियम हॉट ऑयल में आप इसको फ्राई करिएगा। ये देखिए सारे से हमने इसके बना के रख लिए हैं। चलिए अब इस नाश्ते को फ्राई कर लेते हैं। मैंने ऑयल पहले से ही रखा हुआ था गर्म होने के लिए। अब गर्म ऑयल में, बिल्कुल मीडियम हॉट ऑयल में आप इसको फ्राई करेंगे। गैस की जो फ्लेम है बिल्कुल आप लो रखिएगा, हाई फ्लेम पे इसको मत करिएगा, नहीं तो ये अंदर से कच्चे रह जाएंगे, बाहर से तो ये पक जाएंगे पर अंदर से कच्चे रह जाएंगे। अब देखिए इस टाइम ये देखिए बिल्कुल सुनहरा कलर इसमें आ चुका है, ऊपर से बिल्कुल गोल्डन कलर। अब इसको चम्मच से इस तरह से हिलाएंगे ना, बहुत ही क्रिस्पी नाश्ता बन के तैयार होता है। क्योंकि हमने इसमें सूजी भी डाली है, तो सूजी जो हमारे नाश्ते को खस्तापन देगी और जो गेहूं का आटा है वो सॉफ्टनेस देगी। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही मज़ेदार लगता है ये नाश्ता। आप इस रेसिपी को एक बार ट्राई करके देखिएगा। यकीन मानिए दोस्तों, बिल्कुल जैसे आप गोभी वगैरह आलू के पकोड़े तो बना के खाते ही हैं, एक बार इस तरह से matar bonda की रेसिपी या मटर पकोड़े आप कह सकते हैं इसको, एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा। सुबह की भागा दौड़ी में भी आप इस नाश्ते को बना के तैयार कर सकते हैं, लंच बॉक्स में भी लेके जा सकते हैं। आप इस नाश्ते को शाम की गर्मा गर्म चाय के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। बहुत ही मज़ेदार लगता है ये नाश्ता खाने में। ये देखिए इस तरह से हमने सारे ही फ्राई कर लिए हैं। एक्सेस ऑयल को आप देखिए इस तरह से निकाल दीजिएगा, करची को इस तरह से करिएगा, एक्सेस ऑयल सारा निकल जाएगा। इसी तरह से हम दूसरा बैच भी फ्राई कर लेंगे। दोस्तों इस रेसिपी को आप कब ट्राई करेंगे कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। देखिए बहुत ही टेस्टी बनता है ये नाश्ता। अक्सर हम लोग मटर पुलाव वगैरह सब कुछ तो खाते ही हैं और सर्दियों में तो मटर हमारे घर में भर भर के रहते ही हैं। ये देखिए मटर का नाश्ता हमारा बन के तैयार हो चुका है, जो बहुत ही हेल्दी है क्योंकि आज हमने इसको गेहूं के आटे से जो बनाया है। देखिए अंदर से कितना ही सॉफ्ट है, बाहर से क्रिस्पी बनता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care and bye bye.